नमस्कार, पीटीएन हेल्थ में एक बार आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस हेल्थ प्रोग्राम में अभी हम मुलाकात करने जा रहे हैं डॉक्टर दिवाकर तेजस्वी से, जो कि वरिष्ठ फिजिशियन हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत धन्यवाद।
सर, अभी टीबी से संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछेंगे। सर, टीबी क्या है, उसके लक्षण क्या होते हैं, जांच क्या है और उपाय क्या है? तो सबसे पहले सर, टीबी क्या है?
देखिए, टीबी एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नाम के कीड़े से होता है और टीबी का कीटाणु जो है वो एक से दूसरे में खांसी के द्वारा भी फैल सकता है। एक बार की खांसी में यदि कोई फेफड़े की टीबी से संक्रमित है और दवाइयों का सेवन नहीं कर पा रहा है तो एक बार की खांसी में हजारों की संख्या में वातावरण में टीबी के कीटाणु फैलते हैं और एक साल में एक व्यक्ति जो टीबी से संक्रमित है वो 10 से 12 स्वस्थ व्यक्तियों को संक्रमित कर सकता है। तो ये एक, एक से दूसरे में फैलने वाला खांसी के द्वारा, छींक के द्वारा, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के द्वारा एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है।
खांसी के द्वारा जो है ये इन्फेक्शन फैलता है, टीबी इसको कहते हैं। टीबी जो है एक मरीज से कई मरीजों में ये फैल सकता है। तो सर, कहा जाता है कि कई जगह बॉडी के कई भागों में टीबी हो जाता है।
हाँ, मुख्यतः ये पल्मोनरी माने फेफड़े की टीबी और एक्स्ट्रा पल्मोनरी फेफड़े के इतर टीबी, ये दो भागों में हम लोग मुख्यतः बांटते हैं।
ठीक है जी।
फेफड़े की टीबी के लक्षण में खांसी आना, सीने में दर्द होना, ये सब होता है। और फेफड़े के इतर कोई भी ऐसा अंग नहीं है जिसे टीबी संक्रमित नहीं कर सकता है। ब्रेन का टीबी होता है, ब्रेन के साथ साथ पेट का टीबी होता है।
जी।
आ, महिलाओं में आप देखेंगे कि अगर इनफर्टिलिटी है तो मैक्सिमम महिलाओं में बच्चेदानी की टीबी, फेलोपियन ट्यूब की टीबी देखी जाती है। हड्डियों में रीढ़ की हड्डी में टीबी होती है, जॉइंट्स में टीबी हो सकती है, किडनी में टीबी हो जाती है। तो इस तरह से आँखों में टीबी हो जाती है। तो करीब करीब सभी अंगों को ये प्रभावित करता है।
तो ये सिर्फ खांसी से हो जाता है, खांसी से होता है ये खांसी जो
खांसी के द्वारा वातावरण में फैलता है और सांस के द्वारा वो जब लंग्स में जाता है, कभी-कभी वो पेट में भी इंजेस्ट होकर चला जाता है टीबी का कीटाणु, और कभी-कभी ब्लड के द्वारा मिलियरी ट्यूबरकुलोसिस जो फैल जाता है या ब्रेन के अंदर में चला जाता है ब्लड के द्वारा, तो वो डिफरेंट अंगों में अपने को स्थापित कर लेता है और इस रूप से वो विभिन्न अंगों को, अंगों की टीबी करा सकता है।
विभिन्न अंगों में भी टीबी होती है, सिर्फ फेफड़ों से मतलब खांसी के द्वारा बहुत फैल कर वो ब्रेन में भी चला जाता है और कई भाग में शरीर के जाता है और वहाँ टीबी हो जाता है। तो इसके जांच क्या है सर?
हाँ, इसके पहले ये जानना है कि हम लोग के लक्षण क्या होते हैं।
इसका लक्षण लक्षण क्या होता है?
तो लक्षण में हल्की फीवर आनी, शाम के शाम हल्की बुखार आनी, कमजोरी लगना, वजन का घटना। अगर फेफड़े के टीबी है तो खांसी होगा, खांसी के साथ सीने में दर्द होगा, बलगम आएगा, कभी-कभी बलगम लाल रंग का भी आता है, उसमें रक्त भी मिला रह सकता है, जिसे हिमोप्टिसिस कहते हैं, खून की बलगम आना। आ, ये सब होते हैं जो फेफड़े की टीबी होती है। अगर रीढ़ का टीबी किसी को है तो पीठ में दर्द होना, शाम के शाम बुखार होना, वजन का घटना, ये सब होने लगता है। पेट की टीबी है तो उसकी पाचन प्रक्रिया पर असर करता है, पेट में दर्द होता है। जब उससे अल्ट्रासाउंड करा के देखा जाता है तो देखा जाता है मेसेंट्रिक लिम्फ नोड, पेट के अंदर पानी हो गया, पेट के अंदर नोड्स बढ़ गए, तो उसकी जाँच होती है और पुनः कन्फर्म होता है कि ये पेट का टीबी है कि नहीं। इसके साथ साथ मस्तिष्क का अगर ब्रेन का टीबी हो जाता है तो बहुत तेज़ सर में दर्द आती है, आंखों के पीछे दर्द आती है, न गर्दन कड़ा हो सकता है, उल्टियाँ होती हैं, भूख नहीं लगती है, वज़न का घटना होता है, तो ये सब ब्रेन के टीबी के लक्षण हो सकते हैं। इस तरह विभिन्न अंगों के टीबी के लक्षण विभिन्न अंगों से उत्पन्न होते हैं।
तो लक्षण आपने जाना कि कैसे कैसे क्या होता है, फीवर आ जाता है और उसके बाद जिस जिस अंग में जिस तरह का बीमारी है उसके अनुसार वो आता है। तो जांच क्या है सर इसकी?
इसकी जांच अगर फेफड़े की टीबी है तो बहुत आसान जांच और हर जगह सरकारी स्तर पर उपलब्ध भी है, खखार की जांच होती है और खखार में टीबी के कीटाणु देखे जाते हैं कि है कि नहीं। तो इससे स्पष्ट हो पाता है कि दो सप्ताह से ज़्यादा की खांसी और खखार में बलगम में अगर टीबी के कीटाणु हैं तो नियमित रूप से उसकी दवाई चलती है। इसके अलावा अगर पेट का टीबी है तो पेट के गिल्टियों की जांच होती है कंफर्म करने के लिए कि वो टीबी है कि नहीं। ब्रेन का टीबी है या रीढ़ के पानी की जांच होती है, मेनिंजाइटिस हो रहा है अगर ट्यूबरकुलर मेनिंजाइटिस है तो उसके लिए, या ब्रेन का अगर टीबी ट्यूबरकुलोमा अगर हो रहा है, गोला हो रहा है ब्रेन में टीबी का, तो वो एमआरआई से सीटी स्कैन से पता चल जाता है कि उसमें टीबी के रिंग लाइक लीजन है नहीं है। आ, इसके साथ साथ अगर जॉइंट्स की टीबी है, जोड़ों की टीबी है, तो उसके भी जो इफ्यूजन होते हैं, जो फ्लूइड आता है, उसकी जांच होती है और उससे पता चल जाता है कि ये टीबी का कीटाणु इसमें है कि नहीं। तो इस तरह विभिन्न अंगों के और मुख्यतः फेफड़े के टीबी के जांच के लिए खखार की जांच होती है।
तो ये तो जांच आपने बताया सर, इसकी इलाज क्या क्या है? जैसे कि मान लिया कि फेफड़ा में है तो दवा से हो गया, लेकिन और जगह जो है तो उसका ऑपरेशन के द्वारा।
नहीं, ये मुख्यतः टीबी का इलाज दवाई से ही होता है और दवाइयाँ अलग-अलग अंगों की टीबी होती है तो अलग-अलग ड्यूरेशन के लिए चलता है। जैसे किसी को अगर ब्रेन की टीबी हो जाती है या रीढ़ की टीबी हो जाती है, हड्डियों की टीबी हो जाती है, तो सामान्यतः हम लोग डेढ़ साल से कम दवाई नहीं चलाते हैं। अगर फेफड़े की टीबी है तो सामान्यतः हम लोग नौ महीने तक की दवाई चलाते हैं। और इस पर भी डिपेंड करता है कि आ, किस अगर अंग में बहुत ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्शन कर रहा है, पेट में टीबी हो गई और आंतों को साट रहा है, आंतों में इंटेस्टिनल ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है, तब ऑपरेशन की आवश्यकता भी पड़ेगी दवाइयों के साथ साथ। तो इस तरह मुख्यतः दवाई चलती है। लेकिन अगर विभिन्न अंगों के टीबी में अगर बहुत ज़्यादा किसी को लंग्स एकदम ख़राब कर दिया है और उससे बार बार ब्लड आता है, खांसी में आने लगता है, तो उस एरिया को भी हटाया जाता है, उस एरिया को ऑपरेट किया जाता है। तो लेकिन मुख्यतः टीबी की इलाज जो है वो दवाइयों से ही होती है।
टीबी की इलाज दवाई से ही होती है, कहीं कहीं पर जब बहुत ज़्यादा दिक्कत हो तो फिर ऑपरेट करके उसको निकाला जाता है। जैसे महिलाओं में सर, महिलाओं में जो इनफर्टिलिटी वाला जो प्रॉब्लम आप बताएं तो वो तो दवाई के द्वारा नहीं, हमको तो लगता है कि ऑपरेट करके ही करता है।
नहीं, महिलाओं की टीबी भी बच्चेदानी की टीबी होती है, फैलोपियन ट्यूब की टीबी होती है, ओवरी में हो, हो सकती है इन्फेक्शन, उसकी भी दवाइयाँ ही चलती हैं।
जी जी जी
लेकिन अगर ट्यूब किसी का ब्लॉक हो जाता है टीबी के इन्फेक्शन के द्वारा तो रिकैनालाइज करने की कोशिश की जाती है कि उसे ओपन कर करके देखा जाए कि फाइब्रोस्ड एरिया को हटा, अगर सक्षम, अगर सफलता होती है तो, नहीं तो दवाइयाँ ही उसकी भी मुख्यतः इलाज होती है।
जी। और दवाइयाँ भी जो है सर लंबा ड्यूरेशन होता है।
जी, दवाइयों का नियमित और जितने समय तक चिकित्सक बोले उस समय तक ही दवाइयाँ लेनी आवश्यक होती हैं, क्योंकि यदि आप कम लेते हैं या दवाई छोड़ करके लेते हैं तो एक खतरनाक रूप का टीबी हो सकता है जिसे एमडीआर टीबी कहते हैं, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट टीबी। और उसकी इलाज बहुत जटिल होती है, बहुत लंबी होती है, बहुत महंगी होती है और मृत्यु दर भी उसमें बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए लंबी दवाइयाँ चलती हैं और नियमित दवाइयों चिकित्सीय देखरेख में चलानी चाहिए, बीच में दवाई कतई ना छोड़नी चाहिए। अगर कोई परेशानी होती है दवाई खाने में तो चिकित्सक के पास जा कर के बतानी चाहिए कि हमें ये परेशानी हो रही है, तो उसमें डोज का एडजस्टमेंट या फिर खान पान के साथ एडजस्टमेंट करके उस दवाइयों को सेट किया जा सकता है।
तो द, ये तो बताया सर कि tb से कैसे बचा जा सकता है, मतलब उसकी इलाज क्या है। अच्छा, टीबी ना हो इसके लिए क्या उपाय करना होगा सर?
देखिए, दो तीन बातों पर ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। पहले तो है कि एक बीसीजी का टीका बच्चों को पड़ता है, जो टीका अगर पड़ जाता है तो जो भयंकर टीबी या जिसे मिलियरी टीबी या घातक टीबी कहते हैं वो होने की संभावनाएं कम जाती हैं, लेकिन टीबी हो सकता है उसके बाद भी। दूसरी चीज़ है कि हवादार घर रहे, घर बंद नहीं रहे, खिड़की और दरवाजे से हवा धूप आता रहे घर में। तीसरी है कि खान पान पर अपना ध्यान बहुत देना है कि ऐसा नहीं कि कभी ऑफिस के चक्कर में, कभी पढ़ाई के चक्कर में अपने न्यूट्रिशन को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। स्वस्थ खाना और टाइम पर खाना ज़रूरी होता है। और इसके अलावे आवश्यक है कि यत्र तत्र न थूके, जिसे भी खांसी हो रही है इधर उधर थूकेंगे तो उससे वातावरण में कीटाणु फैलेंगे। और जिसे भी आपके मोहल्ले में या कहीं भी दो सप्ताह से ज़्यादा की खांसी है उसे तुरंत चेक करवानी चाहिए कि कहीं मुझे इन्फेक्शन तो नहीं है, और समय रहते उन्हें दवाई शुरू करनी चाहिए। अगर दवाई समय रहते शुरू कर देते हैं तब वो नॉन इन्फेक्शन हो जाते हैं, वो दूसरे को समाज में पटा नहीं सकते हैं इन्फेक्शन को। तो इसलिए खांसते वक्त मुंह पर, नाक पर रुमाल रखें। अगर खांसी हो रही है तो अपनी जांच करा करके नियमित दवाइयों का सेवन करें, हवादार घर पे रहें, न्यूट्रिशियस फूड लें, समय पर खाना खा लें, धूप और हवा आपके घर में आता रहे और बीसीजी का टीका बच्चों को अवश्य दिलाएं।
अभी हम बात कर रहे हैं डॉक्टर दिवाकर तेजस्वी से, जो वरिष्ठ फिजिशियन है, और उन्होंने टीबी के बारे में संपूर्ण जानकारियाँ दी कि tb kaise hoti hai, टीबी से बचाव कैसे करेंगे, उसके लक्षण, जांच क्या है। अगर ये कार्यक्रम अच्छा लग रहा है तो आप इस कार्यक्रम को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।